नमस्कार दोस्तों, मैं tejpal singh कपूरथला आज लेके आया हूं आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारियों से भरपूर ये वीडियो। जो लोग पहली बार मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी का बटन दबा के ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, आप तुरंत ये जानकारी भरपूर ऐसे वीडियो देख पाएँ। तो शुरू करते हैं। आज सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुआ है। उस वीडियो में ये दिखाई दे रहा है कि हमारे देश के गृह मंत्री माननीय amit shah जी एक हॉस्पिटल में विजिट कर रहे हैं। डॉक्टर्स हैं, बहुत सारे लोग हैं, पेशेंट्स हैं। मुझे नहीं पता ये वीडियो कब का है, कहाँ का है, रियल है, कैसे है, जो दिख रहा है वो मैं बता रहा हूँ। तो वो आप शायद आप लोगों ने भी देखा होगा। तो दिख ये रहा है कि सब लोग mask पहने हुए हैं, पेशेंट्स भी mask पहने हुए हैं, डॉक्टर भी mask पहने हुए हैं, आम लोग जो आसपास हैं वो भी mask पहने, लेकिन हमारे गृह मंत्री जी mask नहीं पहने हुए हैं। तो जिस चीज़ से डरा के, जिस वायरस से लोगों को दहशत ज़्यादा करके mask पहनने के लिए मजबूर किया जा रहा है, सोशल डिस्टेंस करने के लिए मजबूर किया जा रहा है, बार बार सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करने के लिए मजबूर किया जा रहा है, उस वायरस से क्या हमारे नेताओं को डर नहीं लगता है? क्या वो इनको जान गया है? क्या इनकी कोई जान पहचान हो गई है उस वायरस से, जिसलिए वो इनको तो कुछ नहीं कहेगा, बाकी सब लोगों को पकड़ लेगा और मार देगा? तो निवेदन है हमारे जो भी सरकार संभाले हुए नेताजी हैं कि आप लोग या तो लोगों को भी बता दीजिए कि इससे कुछ नहीं होता, mask से कुछ नहीं होता। हमारी health ministry, health and welfare ministry of health and welfare बोलती है, उसकी गाइडलाइन है कि mask स्वस्थ व्यक्ति को और बीमार कर सकता है, mask पहनने की जरूरत नहीं है जिस व्यक्ति को कोई लक्षण नहीं है, जिस व्यक्ति को बीमारी नहीं है। तो या तो सब लोगों को बता दीजिए, उनका पीछा छुड़ाइए इन सब चीजों से, या फिर खुद भी उन पाबंदियों को मानिए जिनको लोगों को मानने के लिए मजबूर कर रहे हैं। एक तरफ चालान किए जा रहे हैं, लोगों पर पर्चे हो रहे हैं, लोगों को लाठियों से पीटा जा रहा है, दूसरी तरफ हमारे नेतागण वो सब कुछ कर रहे हैं जो करने से लोगों को मना किया जा रहा है। चुनावी रैलियां हो रही हैं, बड़े बड़े इकट्ठे हो रहे हैं, अभी अभी प्रधानमंत्री जी ने बोला है कि अब हम पश्चिम बंगाल में छोटी छोटी रैलियां करेंगे, पाँच सौ से ज़्यादा लोग रैली में नहीं होंगे। तो रैली में पाँच सौ लोग इकट्ठा हो सकते हैं, एक शादी में केवल बीस लोगों की इजाज़त है। तो ये सब चीज़ें मैंने एक जगह पढ़ा था कि लोग वो नहीं करते हैं जो आप कहते हैं, लोग वो करते हैं जो आप करते हैं। जो आप करेंगे वही लोग भी फॉलो करेंगे। अगर लोगों से आप ये करवाना चाहते हैं, इन पाबंदियों को मनवाना चाहते हैं, तो सबसे पहले वो सारी चीज़ों को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो आज की जो खबरें आ रही हैं, जो चैनल्स पे या सोशल मीडिया पे वीडियोज ऐसे आ रहे हैं कि लाशों के ढेर लगे हुए हैं, शमशान घाट में जलाने के लिए जगह नहीं है, बारी नहीं आ रही, तो ये सब स्थिति कैसे पैदा हुई, किसने पैदा की, कहाँ से पैदा हुई? पहले तो चैनल्स पे, न्यूज़पेपर में इतने केस आ गए, इतना बढ़ गया, ये इतना खतरनाक है, ये सारा प्रचार कर करके लोगों को डरा दिया गया। इतना डरा दिया गया कि लोग पैनिक हो चुके हैं और जिसको थोड़ी सी भी खांसी होती है, थोड़ा सा बुखार होता है, वो हॉस्पिटल की तरफ भागता है और अस्पताल में बेड नहीं मिल रहे हैं, अस्पतालों में ऑक्सीजन खत्म हो रही है और अस्पतालों में लोगों की कोई देखभाल करने की कोई प्रबंध नहीं है। यही स्थिति होती है जिसका लाभ उठाकर पिछले साल भी प्राइवेट अस्पतालों ने लाखों रुपया बटोरा, पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख, दस बारह दिन पेशेंट को अस्पताल में रखने के लिए बारह बारह पंद्रह पंद्रह लाख रुपए लिया। और यही स्थिति अब बन गई है क्योंकि सरकारी अस्पतालों में जगह नहीं मिलेगी तो लोग प्राइवेट अस्पताल में भागेंगे, प्राइवेट अस्पताल में वो अपनी मनमानी करेंगे और लोगों की जेब से पैसा निकाला जाएगा, लोगों को लूटा जाएगा। और मैं आम लोगों से एक बात करना चाहता हूं, आम लोगों से ये निवेदन करना चाहता हूं कि मैंने आज यहां देखा, आज सुबह से मैंने कुछ समय लगाया इस बात पे, मेरे मोहल्ले में एक भी डेथ नहीं हुई है इस वायरस से। मेरे जहां मैं रहता हूं उसके आसपास तीन चार गांवों के बारे में मैंने जानकारी ली तो एक भी मौत नहीं हुई है इस वायरस से। कहाँ हो रही हैं मौतें, किस जगह से हो रही हैं मौतें? केवल वही लोग अस्पतालों की तरफ दौड़ रहे हैं जो लगातार नेशनल मीडिया को फॉलो करते हैं, लगातार सारा दिन टीवी पे खबरें लगा लगा कर देखते हैं, झूठी खबरें और मैनिपुलेटेड न्यूज़ जो हैं, डराने के लिए ही वो खबरें दी जा रही हैं। उन न्यूज़ को सुन के लोग डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, जबकि घबराने जैसी कोई ज़रूरत नहीं है।
तो आज की इस वीडियो में मैं एक जानकारी, क्योंकि सुबह से मुझे बहुत सारे फ़ोन ऐसे आते हैं, आज भी आए हैं कि हम क्या करें, बुखार है क्या करें, खांसी है क्या करें। तो मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि डॉक्टर biswaroop roy चौधरी जी की नाइस टीम है, network of influenza care experts की एक टीम है। उस टीम ने ए, ऐसा इंतज़ाम किया है डॉक्टर biswaroop roy चौधरी जी की तरफ से कि आप एक वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ एक फॉर्म भरना होता है। वो फॉर्म भरते ही बारह घंटों में या चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपको एक मेल आ जाती है, उसमें डाइट दी होती है, क्या खाना है आपको, क्या नहीं खाना है, और एक एक्सपर्ट आपको कांटेक्ट कर लेता है। वो तब तक आपके साथ रहता है फ़ोन पे जब तक आप स्वस्थ नहीं हो जाते हैं। तो बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, अस्पतालों की तरफ मत भागिए। किसी भी अस्पताल के पास, किसी भी डॉक्टर के पास ऐसी कोई दवा नहीं है जो इस वायरस का इलाज आपका वो कर दे। आपने देखा होगा कि आप अब एक सवाल उठेगा कि गारंटी क्या है, हम वहां फॉर्म भर देंगे, हम ठीक हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे। तो इससे बड़ी गारंटी और कोई नहीं हो सकती कि पिछले छह सात महीनों में इस टीम ने, नाइस टीम ने पचास हजार से ज्यादा लोगों को ठीक किया है। वो लोग जिनको लक्षण थे, वो लोग जिनको सांस लेने में दिक्कत थी, ऐसे लोग जिनको बुखार था, खांसी थी, सारे सिम्टम थे, ऐसे लोग भी पूरी तरह से ठीक हुए हैं। एक भी दवा नहीं दी गई, एक भी पैसा नहीं लिया गया किसी से, और एक भी मौत नहीं हुई। पचास हजार पेशेंट का रिकॉर्ड है डॉक्टर biswaroop roy चौधरी के पास, जो वो हमेशा हर वीडियो में बोलते हैं। कोई अधिकृत, कोई संस्था, कोई एजेंसी सरकार की अगर लेना चाहती है, मांगती है रिकॉर्ड, तो पचास हजार लोगों का with address, with phone number वो पूरा रिकॉर्ड देने के लिए तैयार हैं। तो घबराइए मत, कहीं भागने की जरूरत नहीं है, किसी हॉस्पिटल में भागने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अस्पतालों में हालत इसी वजह से बुरी हो रही है कि छोटी सी तकलीफ के लिए भी हम अस्पताल के लिए भागते हैं। और वो लोग जिन लोगों के पास बहुत सारा पैसा है वो जा सकते हैं, वो लाखों रुपए अस्पतालों को दे सकते हैं, लेकिन आम लोग जिनको आज खाने के भी लाले पड़े हुए हैं वो कहाँ से अस्पतालों का खर्चा उठाएंगे। तो आप, मैं एक लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, बोल के बता रहा हूं, W W W dot Biswaroop B I S W A R O O P dot com slash N I C E. जैसे ही आप ये भर के वेबसाइट में भर के ये एड्रेस क्लिक करेंगे तो एक पेज खुलेगा। उस पेज पे आ, लिखा होगा कि अगर आप पेशेंट हैं तो उसके नीचे एक छोटा सा बटन है जहां लिखा है click for N I C E. उस बटन को क्लिक करते ही एक फॉर्म खुल जाएगा। वहां उस फॉर्म में आपकी पूरी डिटेल भरनी होगी, क्या क्या तकलीफ है आपको, क्या क्या दवाएं आप खा रहे हैं, पहले कौन सी दवाएं खाते थे, क्या आपको पहले भी कोई बीमारी है, ये पूरी की पूरी डिटेल, आपका टेस्ट हुआ, पॉजिटिव आया, नेगेटिव आया, ये सारी डिटेल भरने के बाद आपको जैसे ही सबमिट करेंगे आप फॉर्म, कुछ ही घंटों के बाद आपका ईमेल आईडी जो भरा होगा उसमें उसमें आपको मेल आ जाएगी। उस मेल में आपको एक डाइट बताई गई होगी कि आपको अब से ये खाना है, ये नहीं खाना है, और साथ में या तो आपको किसी एक्सपर्ट का नंबर मिल जाएगा या एक्सपर्ट खुद आपको कांटेक्ट कर लेगा। वो एक्सपर्ट आपको गाइड करेगा समय समय पे, हर वक्त वो आपके साथ रहेगा फ़ोन पे। कभी भी आप उसको फ़ोन करके आपकी हालत के बारे में पूछ सकते हैं, क्या करना है अब क्या, मतलब हर घंटे हर दिन प्रतिदिन आप गाइडलाइन ले सकते हैं। जब आप पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे तभी वो एक्सपर्ट आपसे आपका आपसे दूर हटेगा। तो कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी हॉस्पिटल में भागने की ज़रूरत नहीं है। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा क्योंकि लिंक ढूंढने में कई बार दिक्कत आती है लोगों को। W W W dot biswaroop dot com slash nice, यही लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप लोगों से निवेदन है कि अगर हम चाहते हैं कि अधिक से अधिक लोगों की जान बचाई जा सके, अगर हम चाहते हैं अधिक से अधिक लोगों की ये जो इस नाम पे लूट होनी है, जो पैसा ठगा जाना है उनसे, वो पैसा उन लोगों का बच सके, तो आपसे निवेदन है इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए। कोशिश कीजिए ऐसे वीडियोस हर व्यक्ति के पास पहुंच जाएं, पूरे देश में पहुंच जाएं, ताकि लोग इस स्थिति का बिना डरे मुकाबला कर सकें और सही तरीके से इसका इलाज कर सकें, ताकि वो मौत से बच सकें, आर्थिक जो उनका नुकसान हो रहा है उससे बच सकें। तो आपसे फिर निवेदन है, इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर सकते हैं, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कीजिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द नई वीडियो के साथ मिलेंगे। शुक्रिया, मेहरबानी।